हेलो दोस्तों, Trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज इस video में हम बात करने वाले हैं Delta Corp Ltd के बारे में। आज के ट्रेडिंग सेशन में बहुत ही ज़बरदस्त प्राइस एक्शन हमें देखने को मिल रहा है और अभी दोपहर के एक बजकर तिरालीस मिनट हुए हैं। इस समय Delta Corp Ltd का शेयर प्राइस तीन सौ छः रुपये सत्तर पैसे पे ट्रेड कर रहा है और 5.39% की इंट्राडे में हमें ग्रोथ देखने को मिल रही है। आज इस स्टॉक पे बड़ा ब्रेकआउट भी हमें देखने को मिल रहा है और मुझे लगता है कि इसमें और भी ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं। आज सुबह Delta Corp Ltd का शेयर प्राइस दो सौ नवासी रुपये पंचानवे पैसे पे ओपन होकर दो सौ अट्ठासी रुपये पैंसठ पैसे का लो बनाया था और हाई बनाया था तीन सौ आठ रुपये पचास पैसे का। अभी अभी मार्केट क्लोज नहीं हुआ है और इस समय की मैं प्राइस एक्शन बता रहा हूँ। हो सकता है जब मार्केट क्लोज हो तो प्राइस और भी ज़्यादा हो, लेकिन फिर फिलहाल अभी जो है तीन सौ छः रुपये सत्तर पैसे पे ट्रेड कर रहा है। आगे और भी डिटेल्स में जानेंगे इस स्टॉक के बारे में, लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार के वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और video को एक लाइक भी कर दीजिए। मैं आपके लिए ऐसे video लाते रहूँगा। तो दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कंपनी फंडामेंटली कितना स्ट्रांग है। दोस्तों अगर मैं डिलीवरी परसेंटेज की बात करूं तो 9 तारीख को यहाँ पे 26% डिलीवरी उठाया गया था, उससे पहले 20%, 33%, मतलब डिलीवरी का जो परसेंटेज है वो 20 से 25% ही हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे ठीक ठाक बोल सकते हैं, ठीक ठाक डिलीवरी उठाया जा रहा है। और अगर मैं रिटर्न की बात करूँ तो पिछले 5 साल में इस स्टॉक ने 150% का बढ़िया रिटर्न दिया है, 2 साल में 55% का और 1 साल में एक सौ बावन परसेंट का रिटर्न दिया है। 6 मंथ में इस स्टॉक ने अपने शेयर धारकों के पैसे को डबल करते हुए नजर आ रहा है और बढ़िया रिटर्न यहाँ पे हमें देखने को मिल रही है। दोस्तों यहाँ पे वन डे का रिटर्न 4.29 दिखा रहा है, जो कि कम या ज़्यादा भी हो सकता है क्योंकि मार्केट हवर पे ये video रिकॉर्डिंग हो रही तो क्लोजिंग के समय कम या ज़्यादा भी हो सकता है। क्वार्टरली अगर मैं सेल्स की बात करूं तो 9 क्वार्टर्स के डेटा अवेलेबल है हमारे पास और यहाँ पे लास्ट क्वार्टर में चौहत्तर दशमलव सात दो करोड़ की सेल्स हुई थी। वहीं पिछले साल जो है सितंबर क्वार्टर में अड़तीस दशमलव तीन सात करोड़ की यहाँ पे सेल्स हुई थी। तो यहाँ पे लगातार हमें इम्प्रूवमेंट ही देखने को मिल रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। और अगर मैं यहाँ पे नेट प्रॉफिट की बात करूँ तो लास्ट सितंबर क्वार्टर में बाईस दशमलव दो आठ करोड़ की लॉस हुई थी, वहीं पिछले साल तिरपन करोड़ लॉस हुआ था। तो लॉस कम हुआ है, भले ही कंपनी अभी प्रॉफिट में ना हो लेकिन धीरे-धीरे प्रॉफिट में आ रही है, आगे ये अच्छा रिटर्न दे सकती है। देखिए दोस्तों टाटा मोटर्स भी ऐसा ही स्टॉक है, वो भी कोई प्रॉफिट नहीं कमा रही है। धीरे धीरे जो है ऐसे स्टॉक आगे चल के मल्टी बैगर बनते हैं और बढ़िया रिटर्न देते हैं। तो इनका कारोबार बढ़िया चल रहा है और यहाँ पे इनके जो लॉसेस थे वो लगातार कम हो रहा है, इम्प्रूवमेंट ही यहाँ पे देखने को मिल रही है। और दोस्तों रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ही कम है, अभी कंपनी फंडामेंटली उतना स्ट्रांग नहीं है, थ्री सिक्स है वो भी माइनस में। तो आप देख सकते हैं ये फंडामेंटली स्ट्रांग नज़र नहीं आ रही। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी निगेटिव है और रिटर्न ऑन एसेट भी निगेटिव है। तो दोस्तों यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग देखिए तैंतीस दशमलव दो आठ परसेंट प्रमोटर्स का होल्डिंग है। यहाँ पे पब्लिक जो है फुल माल उठा के बैठे हैं। फॉरेन इन्वेस्टर लगातार होल्डिंग्स को कम कर रहे हैं और प्रमोटर्स का होल्डिंग यहाँ पे मुझे एक अच्छी चीज़ें देखने को मिल रही है। जितना भी प्रमोटर्स का होल्डिंग गिरवी रखा गया है उसमें से सेवन पॉइंट नाइन परसेंट जो है इनके जो होल्डिंग्स है वो गिरवी रखा है। इससे पहले ज़्यादा था और उसके बाद लगातार कम कर रही है कंपनी, तो प्रोग्रेस में है कंपनी, प्रॉफिट कमा रही है, अपने प्लेज्ड जो शेयर्स है उसको भी छुड़ा रही है, तो बढ़िया काम कर रही है कंपनी। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको लाइव डेटा दिखा रहा हूँ। अभी जो है अच्छा ग्रोथ में है, क्योंकि निफ्टी और सेंसेक्स में भी अब अपर देखने को मिल रहा है। सुबह बहुत डाउन था, अब धीरे धीरे इसमें ऊपर की ओर दिखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे इंट्रिंसिक वैल्यू का डेटा अवेलेबल नहीं है, एफडी से अच्छा रिटर्न नहीं है। ऑलरेडी बता चुका हूँ आपको कि रिटर्न ऑन इक्विटी अच्छा नहीं है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी अच्छा नहीं है, रिटर्न ऑन एसेट भी नहीं है, लेकिन आगे चल के अच्छा रिटर्न दे सकती है कंपनी का कारोबार बढ़िया चल रहा है। यहाँ पे जो है डिविडेंड भी नहीं देती कंपनी, अट्रैक्टिव एंट्री पॉइंट सही है, अभी भी आप इस पे एंट्री ले सकते हैं, कोई भी रेड फ्लैग भी नहीं है यहाँ पे। तो ये सारी चीज़ें बढ़िया है। तो यहाँ पे देखते हैं एनालिस्ट का क्या कहना है। यहाँ पे इनका एनालिस्ट का जो रेटिंग है वो भी अवेलेबल नहीं है दोस्तों। तो चलिए यहाँ पे मैंने आपको सारा चीज़ें बता दिया है। अगर video आपको अच्छा लगा हो तो video लाइक कर दे, चैनल सब्सक्राइब कर दे। मैं आपके लिए इसे video लाते रहूँगा। मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you.